हलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आज सिकाने जा रही हूँ एक और न्यू डिजाइन का डोर मेट मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें ज्यादा ज्यादा वीडियो शेर करें बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो की एक दो दो यहाँ पर बिल लिए अब देखें अब यलो कलर लेना है एक यहाँ पर हम इस तरह से कर लेंगे दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो ये देखें दस दस फिंदे बिल लिए उस अलाई को यहीं से पलड लेना है ध्यान से देखेंगा फिर से हम दस फिंदे सीधी तरफ से बुन लेंगे हो बुनेंगे उल्टा उल्टा आप फटी परानी साड़ी से भी बना सकती है इसको में क्रम बगेरा यूज कर सकती है अब देखें ये देखें दस फिंदे हमने बिल लिए सलाई को पलड लेना है अब देखें द्यान से देखिएगा दो फिंदे हम इस वाली सलाई पर दो फिंदे हम इदर से चोड़ देंगे तो चार फिंदे मेरे चूट जाएंगे चोड़ बचे अब देखें इदर से हम सारे छे बिल लेंगे ये देखें छे बिलिये अब फिर से देखें दो हमने इस वाली सलाई पर ले लिए एब दो फिंदे हमने यह बिन लिए अब देखें दो फिंदे नीचे की तरफ दो फिंदे हमारे उपर की तरफ इसको हम दो फिंदे इस तरह से बुनेंगे यह देखें अब दो फिंदे मेरे पास बचे हुए है अब उपर की साइड से नहीं बुनेंगे यह देखें सलाई को पलट अब यहाँ से इस तरह से एक फिंदे को उठाएंगे दूसरे वाले फिंदे के साफ में इस तरह से बुन देंगे अब फिर से देखे हैं अब फिर से हमने पलट लिए सलाई को अब नीचे वाले दो फिंदे बुन लेगे अब यह भी गेपिंग है, तो गविम इस तरह से खतम करेंगे, दो फिंदे बुल लेगा है इदर से एक फिंदे को इस तरह से हम उतार लेंगे अब सारे फिंदे यज़ो वाले कलर के बुल लेगा है ये देखें हमने सारे फिंदे बिल दिये अब देखें अब ये वाले फिंदे हैं इसको इस तरह से अब ये कली चोटी सी बन के तयार हो गई है अब आंगे देखें किस तरह से बनाना है ये देखें पहली रो इस तरह से ये देखें अब देखें दस फिंदे हमने यहां दो ऊपर के और दस ये अब इसको हम इस तरह से ले लेंगे यहाँ और चलाई को पलड लेंगे फिर से हम उतार लिया फिंदे को और इस तरह से कर लिया तो इसकी आउट लाइन बनानी है आउट लाइन इस तरह से बनेगी तो यह पत्ती बनके तयार हो गई अब देखें आँगे हमें किस तरह से बनाना है अब देखें अब किस तरह से बनाना है दो फिंदे हमने ये वाले बना लिये अब ये वाला कलर हम इसमें लगा लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस तो दस फिंदे बनाए उसलाई को यहीं से पलड लिया है आप उपर तक जो जैसा है बैसा ही बना लेंगे अब देखें यहां पर एक फिंदे को हमने इस तरह से बनाया अब यहां पर एक और दो अब दो फिंदे हम नीचे जाएंगे एक और दो दो फिंदे नीचे गए सलाई को यहीं से पलड लिया है अब उपर तक इसी तरह से बना ले नहीं यह देखें दो फिंदे आउट लाइन के अब यहां पर देखें एक फिंदे को हम सौरी यहां पर हमें यलो पलर से करना है रेड नहीं करेंगे यलो कलर करेंगे यह देखें इस तरीके से अब यहां पर इस तरीके से बन लेना है इधर से इस तरीके से आपको बनाना है यह देखें इस तरह से हमने खींच लिया इसको अब देखें यहां पर दो फिंदे हो जाएंगे यलो कलर के अब रेड है यहां पर आउट लाइन दो फिंदे अब रेड वाले ले लेंगे और दो फिंदे हम फिर से नीचे जाएंगे दो फिंदे नीचे सलाई को पलचती जाएंगे तो इसी तरीके से यह नीचे तक बनाना है तो मैं बना लेती हूँ यहां पर इसी तरह से यलो कलर आता जाएगा और बीच में ये green color outline वाला तो मैं कड़ लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखो हाफ कली मैंने बना ली है अब यहां से देखें यहां से अब yellow color हम यहां से देखें green color लगा लेना है सारे फिंदे ग्रीन हो जाएंगे तो यहां तक कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखो इहां से लेके यहां तक बुन लिया है अब देखो अब हमें यलो कलर लगाने है इस तरीके से यह दो दो सलाइन की डिजायन है दो सलाइन हम यलो कलर की निकालेंगे और दो सलाइन हम ग्रीन कलर की निकालेंगे यह देखें दो फिंदे हमने लेगेर बुने हुए छोड़ दिये और सलाइन को पलट की अब ऊपर तक बना लेए बना लेते हुए फिर आपको देखा अब देखें अब हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और दो फिंदे लाश्ट में यह लो कलर के छोड़ देखें उपर की साइड यह देखें दो फिंदे हमने छोड़ दिये अब उपर तक जो जैसा है बैसा ही बुनते जाना अब देखें फिर से अब हम नीचे की साइड दो दो फिंदे छोड़ते जाएंगे अबोर हलसा दो फिंदे अब अब दो फिंदे क्लार के बुनें और दो फिंदे हम ने इसके बुनेघे यह फिनदे फिर से यलौ कलर के बुनेंगे दो फिंदे फिर से हम घ्रीन तो पूरी रो में हमें इसी तरह से कर ले घजुँ जर обычно कर लेंगे बैसा ही बनाते जाना गशां पूरी रोख ऊपर तक कंप्लीट कर लेती हूं फिर आपको दिखाती है यह देखें ऊपर तक मैंने कंप्लीट कर लिए अब देखें अब हम ग्रीन कलर लगा लेंगे और ग्रीन तक दिलेंगे और सलाई को पलट लेंगे यह देखें यलो कलल लगा लेंगे अब जो जैसा है वैसा ही कलल लगाते जाना है और बनाते जाना है कहीं कुछ हमें नहीं करना है यह देखें यहां तक बना लिया सलाई को मैंने पलट लिया तो इसी तरीके से मैं नीचे तक बना लेती हूँ, फिर आपको आंगे का बताती हूँ मैंने पूरी कली ये कम्प्लीट कर लिए, अब ये वाली कली बनाने है, किस तरह से इधर बनाओगी, गो देखे एक, दो, तीन, चार, पाँच, अब यहां पे देखे, एक, दो, अब ये देखे, रेड कलर, रेड कलर से कली बनानी है, तो यहां से अब सारे फिंदे रेड हो जाएंगे, और दो फिंदे ग्रीन वाले हमें छोड़ देने हैं, ये देखे, छोड़ दिये, तो सलाई को यहीं से पलट लिया है, अब उपर तक जो जैसा है, बैसा ही बुन लेना है, ये देखे, हमने यहां से शुरू आप कली बना कर ली है, डिजाइन की, अब देखे, अब यहां पर चार खिंदे बनाएंगे, ये कली अभी उपर की तरफ आएगी, ये देखे, इस तरह से, एक खिंदे को कर लिया, और नीचे की साइट पर दो फिंदे अमें बिगेर बने हुए, रेड वाले छोड़ देने हैं, ये देखो, दो फिंदे छोड़ दिये, सलाई को यहीं से पलड़ती जा रहे हैं, अब उपर तक जो जैसा है, जैसा ही बुनते जाने हैं, ये देखो, ये वाले तीन बचे, इसी तरह से उपर तक बनाना है, तो मैं दो-दो फिंदे नीचे छोड़ती जाऊंगी, एक 4, 5, 6, तो 12 फिंदे में छोड़ लिए, बाकी फिंदे इसी तरह से हैं, अब देखें, उपर वाली जो ग्रीन कलर है, उससे मैं पूरी रो इसी तरह से बिल जाए, जिस तरीके से मैंने फिंदे डाले ते उसी तरीके से आजाए, तो मैं कर लेती हूं, फिर आपको दिखाती यह देखें, जिस तरीके से मैंने फिंदे डाले थे, उसी तरीके से आजाए, अब देखें, अब देखें, हम बीट में कली बनाएंगे, छोटी से, दस फिंदों में, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इन फिंदों में अभी हमें कुछ नहीं करना है, देखो, सलाई को यहीं से हमने पलट लिया, जिस तरीके से हमने इसको बनाया है, इसी तरह से हम इसको बनाएंगे, तो इसको बना लेती हूं, फिर आँगे की डिजाइन आपको दिखाके, यह कली बनके तयार हो गई है, यह रेड कलर से है, इस तरीके से, यह देखो, दस फिंदे हमने बिन लिये, और सलाई को यहीं से पलट लेना है, अब उपर तक बना लिए, यह देखे हमने बना लिया, शुरुआत हो गई कली की, अब देखे, यलो कलर से एक फिंदे को बिनेंगे, आउट लाइन चलेगी, यह देखे, एक एक फिंदे को हम नीचे की सइट करते जा रहे हैं, बाकी फिंदे इसी तरह से रहेंगे, नीचे आप एक बार और देख लें, ताकि आप अच्छे से बना सकें, यह देखें, दो दो फिंदे हम नीचे की साइड बढ़ते जाएंगे, वो सलाई को पलटते जाएंगे, तो इसी तरह से नीचे तक बनाना है, यह देखें, इसी तरह से हमें यहां तक बनाना है, फिर यह वाला कली बनानी है, फिर यह वाली इसी तरह से बनता जाएंगे, तो झाल